नमस्कार, हमारे IGNOU audiobooks चैनल पर आपका स्वागत है। इंदिरा गाँधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय सतत शिक्षा विद्यालय प्रमाण पत्र कार्यक्रम पोषण एवं बाल देखभाल में सर्टिफिकेट CNCC CNCC one समुदाय के लिए पोषण BLOCK3 समुदाय और पोषण इकाई सात आहार नियोजन के सिद्धांत और वयस्क के लिए आहार नियोजन। सात एक प्रस्तावना। खंड दो की इकाई छः में आपने संतुलित आहार के बारे में पढ़ा। संतुलित आहार वह आहार होता है जिसमें उचित खाद्य पदार्थ उचित मात्रा तथा अनुपात में होते हैं, ताकि व्यक्ति विशेष की पोषण की आवश्यकताओं की पूर्ति हो सके। दैनिक भोजन में प्रायः तीन मुख्य आहार होते हैं, सुबह का नाश्ता, दोपहर का आहार तथा रात्रि का आहार। यदि हम प्रत्येक आहार को संतुलित बना लें तो दिन भर का भोजन संतुलित हो जाएगा। आप संतुलित भोजन व आहार नियोजन के सिद्धांतों से पहले से ही परिचित हैं। इस इकाई को पढ़ने के बाद आप ये जान जाएंगे कि संतुलित आहार नियोजन व्यक्ति के सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक व क्षेत्रीय ढांचे के अनुरूप होना चाहिए। स्वीकार्य तथा पर्याप्त आहार की योजना बनाने के इस प्रयोगात्मक तथा उपयोगी कार्य को ही आहार नियोजन कहते हैं। पहले बताए गए कारकों के अतिरिक्त बहुत से अन्य कारक जैसे व्यक्तिगत अभिरुचि, समय तथा श्रम की बचत, भोजन में विविधता आदि भी आहार नियोजन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इस इकाई में इन कारकों तथा आहार नियोजन में इनके उपयोग के बारे में चर्चा की गई है। आहार नियोजन की इसी जानकारी का उपयोग करते हुए इस इकाई में आगे चलकर हम वयस्कों के लिए आहार नियोजन करना सीखेंगे। वयस्कावस्था, जैसा कि आपको मालूम ही होगा, व्यक्ति के जीवन का अंतिम चरण है जिसकी अवधि 20 वर्ष की आयु से प्रारंभ होकर वृद्धावस्था से गुजरती हुई मृत्यु पर समाप्त होती है। इस अवधि के दौरान वयस्कों की पोषण संबंधी आवश्यकताएं उनकी आयु, लिंग व सक्रियता स्तर पर निर्भर करती है। वयस्कों की यह पोषण संबंधी आवश्यकताएं वास्तव में क्या हैं? आयु, लिंग तथा सक्रियता स्तर किस प्रकार पोषण की आवश्यकताओं को प्रभावित करते हैं? पोषण की इन आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए विशेषकर वृद्धों में कौन सी समस्याएं हमारे सामने आती हैं? वयस्कों के लिए किस प्रकार पौष्टिक तथा सस्ते आहार की व्यवस्था की जाए, इन सभी पहलुओं पर हम इस इकाई में विचार करेंगे। उद्देश्य। इस इकाई को पढ़ने के पश्चात आप आहार नियोजन की अवधारणा तथा लक्ष्य बता पाएंगे। आहार नियोजन करते समय ध्यान देने योग्य बातों को जान सकेंगे। वयस्कावस्था की विशेषताएं बता सकेंगे। वयस्कों के लिए पोषक तत्वों की प्रस्तावित दैनिक मात्रा की सूची बना सकेंगे तथा वयस्कों के लिए आहार नियोजन का वर्णन कर सकेंगे। सात दो आहार नियोजन। वह व्यक्ति जिस पर भोजन पकाने खिलाने का दायित्व होता है, सामान्यतः कई प्रकार के निर्णय लेता है, जैसे वह क्या परोसे, कितनी मात्रा में भोजन बनाए, कितना व्यय करे, कहाँ से और कितनी मात्रा में खाद्य पदार्थ खरीदे, भोजन किस समय और किस प्रकार परोसे आदि आदि। वस्तुतः यह सब निर्णय आहार नियोजन के ही अंग हैं। इसी अवधारणा को मद्देनजर रखते हुए हम आहार नियोजन को एक सरल प्रयोगात्मक अभ्यास मान सकते हैं, जिसमें खाद्य पदार्थों, पोषक संबंधी आवश्यकताओं तथा व्यक्तिगत रुचियों से संबंधित जानकारी का उपयोग पर्याप्त तथा स्वीकार्य भोजन की योजना बनाने के लिए किया जाता है। अन्य शब्दों में, आहार नियोजन का अर्थ पर्याप्त पोषण, एडिक्वेट न्यूट्रिशन प्रदान करने की योजना बनाना है। यह याद रखिए, आहार नियोजन पोषण संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए उचित खाद्य पदार्थ चुनने का ही अभ्यास नहीं है, अपितु यह आकर्षक तथा मज़ेदार आहार बनाने से भी संबंधित है। भोजन स्वादिष्ट तथा स्वास्थ्ययुक्त होना चाहिए। जैसा कि आप जानते हैं, खाने से पहले भोजन आँखों के समक्ष आता है। अतः स्वादिष्ट होने के साथ साथ भोजन का आकर्षक होना भी बहुत आवश्यक है। भोजन को आकर्षक कैसे बनाया जाए, इसके लिए एक खाद्य आयोजक, मील प्लानर को केवल आहार नियोजन के सिद्धांतों से परिचित होना ही जरूरी नहीं है, अपितु उसे कल्पनात्मक व सृजनात्मक भी होना चाहिए। इसके साथ ही साथ भोजन के रंग, बनावट, टेक्सचर व गंध, सवास के आधार पर सम्मिश्रण करने की कौशलपूर्ण कला भी उसमें होनी चाहिए। इस संदर्भ में आप आहार नियोजन को एक कला भी कह सकते हैं। यह कला विचार शक्ति व प्रेरणा से विकसित होती है। वस्तुतः आहार नियोजन एक कौशल है जो कि निरंतर अभ्यास से ही विकसित होता है। 7.2.1 आहार नियोजन के लक्ष्य। हमें आहार नियोजन की आवश्यकता क्यों है? आइए निम्नलिखित उदाहरणों से इसका उत्तर जानने का प्रयास करें। मीना और राजू स्कूली बच्चे हैं। उन्हें बर्गर्स, चॉकलेट, टाफिया तथा आइसक्रीम आदि खाना बहुत अच्छा लगता है। उनकी खाने की आदतें उनके दोस्तों तथा टेलीविज़न में दिए गए खाद्य विज्ञापनों से बेहद प्रभावित हैं। दूसरी ओर, उनकी माँ, सीता देवी उनकी खाने की आदतों से परेशान रहती है। वह उन्हें दूध पीने, हरी पत्तेदार सब्जियाँ, रोटी चावल खाने के लिए समझाती बुझाती रहती है।
मोहन तथा आभा ने अपने दोस्तों को रात्रि भोज के लिए आतृत किया है। आभा मेहमानों के लिए स्वादिष्ट तथा आकर्षक व्यंजन बनाना चाहती है। भोजन में विविधता तथा आकर्षण लाने के लिए वह विभिन्न खाद्य मिश्रण तथा पाक विधियों का प्रयोग कर रही है। ग, रति एक कार्यरत महिला है। उसके पास समय तथा श्रम शक्ति सीमित है। उसकी चेष्टा यही रहती है कि वह सीमित उपलब्ध समय में उचित लागत पर पौष्टिक भोजन तैयार कर सके। उपर्युक्त उदाहरणों में आपको आहार नियोजन की आवश्यकता संबंधी कौन से संकेत मिले? आइए इस पर विचार करें। सीता देवी के मामले में आपने देखा होगा कि जाने या अनजाने में वह अपने बच्चों को पौष्टिक भोजन देने का प्रयास कर रही है। आभा का उद्देश्य अपने मेहमानों को आकर्षक तथा तृप्ति प्रदान करने वाला भोजन खिलाने से है। रति भी सीता देवी की भांति अपने परिवार को उचित लागत पर पौष्टिक भोजन प्रदान करने का प्रयास कर रही है। अतः उपर्युक्त उदाहरणों से यह स्पष्ट होता है कि तीनों सीता देवी, आभा व रति का एक ही प्रयास है कि वे उचित लागत पर पौष्टिक तथा तृप्ति प्रदान करने वाला आहार प्रदान कर सकें। वास्तव में यही आहार नियोजन का सर्वप्रथम तथा सर्वाधिक महत्वपूर्ण उद्देश्य है। आहार नियोजन के अन्य उद्देश्य क्या हैं? आहार नियोजन कैसे फायदेमंद हो सकता है, इस पर विचार कीजिए। अपने अनुभवों के आधार पर एक सूची बनाइए। आप अपने उत्तर को नीचे दिए गए आहार नियोजन के विशिष्ट लक्ष्यों से मिला सकते हैं। आहार नियोजन के मूल लक्ष्य हैं परिवार के सदस्यों की संख्या, आयु, लिंग व संरचना को ध्यान में रखते हुए परिवार के सभी सदस्यों की पोषण संबंधी आवश्यकताओं को पूरा करना। परिवार की आय के आधार पर आहार योजना बनाना अर्थात उपलब्ध धन का सर्वोत्तम तरीके से सदुपयोग करना। भोजन की उचित खरीदारी, पकाने तथा परोसने में सहायता करना। समय, श्रम तथा ईंधन की बचत करना। तीनों खाद्य वर्गों में से उचित खाद्य पदार्थों के चुनाव द्वारा भोजन में विविधता लाना। रंग, कलर, बनावट, टेक्सचर तथा स्वाद, फ्लेवर को ध्यान में रखते हुए उचित खाद्य पदार्थों के चयन द्वारा भोजन को आकर्षक व स्वादिष्ट बनाना। परिवार के सदस्यों की पसंद और नापसंद को ध्यान में रखते हुए पौष्टिक आहार का नियोजन करना। चित्र 7.1 समय पूर्व आहार की योजना बनाना ताकि पूर्व तैयारी की आवश्यकता हो तो वह की जा सके तथा बचे हुए भोजन का भी सही उपयोग हो सके। आहार नियोजन व्यक्ति की पसंद और नापसंद के अनुसार पौष्टिक आहार बनाने में सहायक होता है। चित्र 7.1 आहार नियोजन का लक्ष्य। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें।
7.2.2 आहार नियोजन करते समय ध्यान रखने योग्य कारक। परिवार के प्रत्येक व्यक्ति की पसंद के आधार पर स्वीकार्य भोजन प्रदान करना कुछ कठिन कार्य है। ऐसा क्यों है? व्यक्तिगत अभिरुचियाँ, भिन्न भिन्न पोषण की आवश्यकताएँ तथा खाने की आदतें कुछ ऐसे कारक हैं जो कि आहार नियोजन को प्रभावित करते हैं। अतः यहाँ ध्यान देने योग्य निर्णायक पहल यह है कि किस प्रकार व्यक्ति के सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक, क्षेत्रीय तथा मानसिक ढांचे के अनुरूप पर्याप्त तथा संतुष्टि प्रदान करने वाले भोजन की योजना बनाई जाए। इस पहल का यहाँ विस्तार से उल्लेख किया गया है। परंतु इन कारकों पर चर्चा करने से पहले आइए हम कुछ ऐसे शब्दों से परिचित हो लें जो कि आहार नियोजन में बहुधा प्रयुक्त होते हैं। बॉक्स 7.1 में इनके बारे में चर्चा की गई है। बोध प्रश्न एक। एक, निम्नलिखित अनुच्छेद को पढ़िए। मोहन उत्तरी भारत के एक सरकारी कार्यालय में एक अकाउंटेंट है। उसके कार्यालय का समय प्रातः नौ बजे से साढ़े फाइव पॉइंट थर्टी बजे तक है। उसकी आहार पद्धति इस प्रकार है। वह प्रातः उठकर सुबह की चाय पीता है। कार्यालय जाने से पहले गरिष्ठ नाश्ता करता है। कार्यालय में पैक्ड लंच ले जाता है, जो कि वह दोपहर 1.30 बजे खाता है। दोपहर के भोजन से पूर्व मध्यांतर में वह अपने मित्रों के साथ चाय पीता है। फिर शाम चवालीस तीस बजे चाय के साथ अल्पाहार लेता है। साढ़े सात बजे वह घर पहुंचता है तथा कुछ समय पश्चात रात्रि का आहार खाता है। फिर देर रात सोने से पहले वह एक गिलास दूध पीता है। अब उपर्युक्त अनुच्छेद के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। क, मोहन की आहार आवृत्ति क्या है? ख, मोहन द्वारा एक दिन में खाए जाने वाले आहारों की सूची बनाइए। ग, क्या आप मोहन के रात्रि आहार के लिए एक व्यंजन सूची सुझा सकते हैं? आइए अब हम आहार नियोजन करते समय ध्यान रखने योग्य कारकों की चर्चा करें। चित्र 7.2। शुरुआत हम पहले कारक पौष्टिकता की दृष्टि से पर्याप्त से करते हैं। चित्र 7.2 आहार नियोजन को प्रभावित करने वाले कारक। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। एक, पौष्टिकता की दृष्टि से पर्याप्त न्यूट्रिशनल एडिक्वेसी। आहार नियोजन में महत्वपूर्ण ध्यान रखने योग्य कारक व्यक्ति की पोषण संबंधी आवश्यकताओं की पड़ती है। जब हम परिवार के लिए आहार नियोजन करते हैं तो यह मुद्दा विशेष रूप से महत्वपूर्ण हो जाता है।
जैसा कि आप जानते हैं, एक परिवार में विभिन्न व्यक्ति हो सकते हैं, जैसे बच्चा, किशोर, वयस्क, गर्भवती स्त्री, वृद्ध व्यक्ति इत्यादि। ये तो आपको मालूम ही है कि प्रत्येक व्यक्ति की अपनी अपनी विशेष पोषण संबंधी आवश्यकताएँ होती हैं। आहार नियोजन का मूल उद्देश्य प्रत्येक व्यक्ति की व्यक्तिगत पोषण संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति करना है। अब आप जानना चाहेंगे कि यह हम किस प्रकार निश्चित कर सकते हैं। यह तभी संभव है जब हम प्रत्येक व्यक्ति की पोषक तत्वों की प्रस्तावित दैनिक मात्राओं के अनुरूप संतुलित आहार का नियोजन करें। दो, संतुलित आहार नियोजन। क्या आपको संतुलित आहार बनाने के विषय में खंड दो में की गई चर्चा याद है? उसमें हमने आपको तीन खाद्य वर्गों, ऊर्जा प्रदान करने वाले, शारीरिक वृद्धि में सहायक तथा रोगों से बचाव व शरीर की क्रियाओं को सुचारू रूप से चलाने में सहायक के बारे में बताया था। आहार में इन तीनों खाद्य वर्गों से खाद्य पदार्थों को सम्मिलित करने से आहार संतुलित अर्थात पौष्टिकता की दृष्टि से पर्याप्त हो जाता है। आहार नियोजन करते समय इस तथ्य को आप विशेष रूप से ध्यान में रखें। प्रत्येक खाद्य वर्ग में कौन से खाद्य पदार्थ आते हैं? क्या आप उनकी सूची तैयार कर सकते हैं? सभी उपलब्ध खाद्य पदार्थों के नाम सोचिए तथा प्रत्येक को यहाँ दिए गए चार्ट एक में उस खाद्य वर्ग के सामने लिखिए जिसके अंतर्गत वह आते हैं। उदाहरण के लिए अनाज ऊर्जा प्रदान करने वाले वर्ग के अंतर्गत आता है। अतः सभी अनाज जैसे गेहूं, चावल आदि को चार्ट एक में अनाज के सामने छोड़े गए रिक्त स्थान में लिखिए। इसी प्रकार अन्य खाद्य पदार्थों को क्रमशः उनके खाद्य वर्गों के सामने लिखिए। चार्ट एक, तीन वर्गों में खाद्य पदार्थों का वर्गीकरण। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। अब समस्या यह आती है कि इन तीन खाद्य वर्गों के अंतर्गत आने वाले खाद्य पदार्थों की इस विस्तृत सूची में से हम किन खाद्य पदार्थों का चयन करें। यह तो व्यक्ति की आर्थिक क्षमता, खाद्य पदार्थ की उपलब्धता तथा व्यक्ति की पसंद व स्वीकृति पर निर्भर करेगा। इन पहलुओं पर आगे विस्तार से चर्चा की गई है। तीन, आर्थिक पहलू। परिवार के प्रत्येक सदस्य के लिए भोजन की मात्रा व प्रकार का चयन परिवार की आय अर्थात भोजन के लिए उपलब्ध धन पर निर्भर करता है। इसको भली प्रकार से समझने के लिए तीन आय वर्गों निम्न, मध्यम तथा उच्च वर्ग पर गौर कीजिए। सीमित आय वाले व्यक्ति अर्थात जो निम्न आय वर्ग से संबंध रखते हैं, अपने भोजन में अधिक मात्रा में मांस, फल आदि सम्मिलित नहीं कर सकते कि ये महंगे खाद्य पदार्थ हैं।
अतः ऐसी स्थिति में महत्वपूर्ण निर्णय यह लेना है कि कम लागत पर पौष्टिक आहार के लिए किन खाद्य पदार्थों का चयन किया जाए। वास्तव में ऐसे बहुत से तरीके हैं जिनसे कम कीमत में पौष्टिक आहार की प्राप्ति हो सकती है। ये तरीके निम्नलिखित हैं। सस्ते खाद्य पदार्थ जैसे अनाजों का अधिक प्रयोग करें। अनाज में भी चावल व गेहूँ के स्थान पर सस्ते अनाज जैसे रागी, ज्वार, बाजरा तथा कुछ अंश तक जड़ व मलकंद जैसे आलू, अरबी, टेपियोका आदि का प्रयोग किया जा सकता है। चीनी के स्थान पर गुड़ का प्रयोग किया जा सकता है। केवल मौसम के तथा स्थानीय रूप से उपलब्ध फलों व सब्जियों का प्रयोग किया जा सकता है। पौष्टिकता बढ़ाने के लिए खाद्य सम्मिश्रण, अनाज और दालों का सम्मिश्रण तथा अंकुरण, खमीरीकरण जैसी विधियों का प्रयोग किया जा सकता है। सस्ती किस्म की दालों व सस्ते गिरीदार फल जैसे मूंगफली का प्रयोग किया जा सकता है। वनस्पति तेलों का प्रयोग किया जा सकता है। मध्यम आय वर्ग के लोग भोजन में अधिक विविधता लाने के लिए अनाज, चावल, गेहूँ, दालों, दूध, फल व सब्जियों का अधिक प्रयोग कर सकते हैं। वे अपने भोजन में उचित मात्रा में घी, तेल, चीनी को भी सम्मिलित कर सकते हैं। परंतु वे गिरीदार फलों, तिलहनों तथा अन्य कुछ पदार्थों जैसे जैम, जेली आदि का सीमित प्रयोग कर पाएंगे। जैसे जैसे आय बढ़ती है वैसे वैसे व्यक्ति विभिन्न खाद्य पदार्थों, चाहे वह मौसम के हों या बिना मौसम के, स्थानीय हों या अन्य प्रांतों के, में से अपनी पसंद के खाद्य पदार्थों का चयन करने में सक्षम होते हैं। अतः उच्च आय वर्ग के लोगों के आहार में दुग्ध से बने पदार्थों, मांस, सब्जियों, फलों, घी, तेल का प्रयोग अपेक्षाकृत बढ़ जाता है। परंतु इस बात की सावधानी बरतनी चाहिए कि घी, तेल, चीनी जैसे खाद्य पदार्थ शारीरिक आवश्यकता से अधिक न लिए जाए। आहार नियोजन करते समय उपर्युक्त चर्चित प्रवृत्तियों को ध्यान में रखें। आय वर्ग के आधार पर ही खाद्य पदार्थों का विवेकपूर्ण चुनाव करें। हमारा वास्तविक उद्देश्य हमेशा पोषक तत्वों की आवश्यकताओं को पूरा करना ही होना चाहिए। चार, खाद्य स्वीकृति, व्यक्ति की पसंद नापसंद, धार्मिक निषिद्धता, सामाजिक व सांस्कृतिक रीतियाँ कुछ ऐसे कारक हैं जो कि व्यक्ति की भोजन के प्रति स्वीकृति या अस्वीकृति को प्रभावित करते हैं। आहार नियोजन करते समय इन सभी पहलुओं को ध्यान में रखना चाहिए तथा इन्हीं के अनुसार खाद्य पदार्थों का चयन करना चाहिए। यहाँ नीचे दी गई कुछ मूल बातों को ध्यान में रखना चाहिए। पारंपरिक व क्षेत्र विशेष के खाद्य पदार्थों को भोजन में सम्मिलित करें।
उदाहरण के लिए चावल व चावल से बने पदार्थ जैसे इडली तथा डोसा दक्षिण भारत के विशिष्ट व्यंजन हैं। इसी प्रकार ढोकला, खांडवी आदि पश्चिम भारत, गुजरात के विशिष्ट व्यंजन हैं। आहार में क्षेत्र विशेष के खाद्य पदार्थ सम्मिलित करने से भोजन अधिक स्वीकार्य हो जाता है, क्योंकि क्षेत्र विशेष में रहने वाले लोग इन खाद्य पदार्थों से परिचित होते हैं तथा उसी तरह उनके स्वाद भी विकसित होते हैं। धार्मिक मान्यताओं को ध्यान में रखकर आहार नियोजन करना चाहिए। आपको तो मालूम ही होगा कि भोजन की स्वीकृति में धर्म विशेष भूमिका निभाता है। उदाहरण के लिए आप जानते हैं कि कुछ संप्रदायों में मांस तथा अन्य मांसाहारी खाद्य पदार्थ खाने की सख्त पाबंदी होती है। मांसाहारी पदार्थों में भी एक संप्रदाय में गाय का मांस तथा अन्य में सूअर का मांस खाना निषिद्ध है। एक योग्य खाद्य आयोजक को खाद्य संबंधी धार्मिक रीतियों की जानकारी होनी चाहिए तथा उसी के आधार पर आहार नियोजन करना चाहिए। व्यक्तिगत रुचियों अभिरुचियों को ध्यान में रखकर आहार नियोजन करें, किंतु ध्यान रखें कि व्यक्तिगत पसंद नापसंद व्यक्ति की पोषक संबंधी आवश्यकताओं की प्रति में बाधक नहीं होनी चाहिए। उदाहरण के लिए सामान्यतः बच्चे दूध तथा हरी पत्तेदार सब्जियां खाने में आनाकानी करते हैं। परिणामस्वरूप उनके आहार में इन खाद्य पदार्थों का अभाव रहता है। ऐसी परिस्थिति में उनके आहार में कुछ आवश्यक पोषक तत्वों की कमी हो सकती है। ऐसा नहीं होने देना चाहिए। ऐसे मामले में अच्छा यही रहता है कि खाद्य पदार्थ का रूप बदलकर आहार में सम्मिलित किया जाए जिससे उस खाद्य पदार्थ को पसंदीदा बनाया जा सके। उदाहरण के लिए यदि बच्चे को दूध नहीं पसंद है तो दूध को दही, पनीर या किसी अन्य दूध से बने पदार्थ के रूप में दिया जाना अच्छा रहता है। चित्र 7.3 चित्र 7.3 खाद्य पदार्थ का रूप उसकी स्वीकृति को प्रभावित करता है। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। पाँच। खाद्य उपलब्धता। क्षेत्र विशेष में पाए जाने वाले खाद्य पदार्थों की उपलब्धता भी आहार नियोजन को प्रभावित करती है। उदाहरण के लिए तटवर्ती क्षेत्रों में मछली तथा अन्य समुद्री पदार्थ आसानी से तथा सस्ते मिल जाते हैं, इसलिए ये खाद्य पदार्थ इन तटवर्ती क्षेत्रों में रहने वाले लोगों के आहार का मुख्य अंग बन जाते हैं। उसी प्रकार चावल दक्षिण क्षेत्र में उगाए जाने के कारण वहाँ का मुख्य खाद्यान्न स्टेपल फूड है, इसलिए यह दक्षिण भारतीयों के आहार का मुख्य हिस्सा होता है।
आहार नियोजन करते समय हमें इन प्रवृत्तियों को ध्यान में रखना चाहिए, अर्थात क्षेत्र विशेष में पाए जाने वाले खाद्य पदार्थों को ही आहार में सम्मिलित करना चाहिए। इसके साथ ही साथ मौसम के अनुसार खाद्य पदार्थों की उपलब्धता पर भी विचार करना चाहिए, विशेषकर सब्जियों व फलों के संदर्भ में। फलों व सब्जियों के मौसम के बारे में जानकारी होने से हम उन्हें आहार में उस समय सम्मिलित कर सकते हैं जब वे उत्कृष्ट किस्म तथा उचित दाम में उपलब्ध होते हैं। अब तक हमने उन विभिन्न कारकों के बारे में पढ़ा जो कि आहार नियोजन के समय खाद्य पदार्थों के चुनाव को प्रभावित करते हैं। आइए अब हम आहार पद्धति को प्रभावित करने वाले कुछ कारकों के बारे में पढ़ें। छः आहार आवृत्ति तथा आहार पद्धति। आपने देखा होगा कि प्रत्येक परिवार में एक दिन में खाए जाने वाले आहारों की संख्या भिन्न होती है। कुछ परिवारों में एक दिन में दो से तीन बार आहार ग्रहण किया जाता है, जबकि अन्य परिवार में दिन में पाँच से छः बार भी आहार लिए जाते हैं। खाने का समय भी प्रत्येक घर में भिन्न होता है। ऐसा क्यों? वह इसलिए क्योंकि व्यक्ति की आय, सक्रियता स्तर, शारीरिक अवस्था, फिजियोलॉजिकल स्टेट तथा आयु आहार पद्धति को प्रभावित करते हैं। उच्च आय वर्ग के लोगों की आहार आवृत्ति निम्न आय वर्ग के लोगों की आहार आवृत्ति की तुलना में अधिक होती है। आय का प्रभाव। शिष्य एक बार में अधिक नहीं खा सकता है, इसलिए उसको थोड़े थोड़े अंतराल में कई बार आहार की आवश्यकता होती है। आय का प्रभाव। इसी प्रकार गर्भवती तथा स्तनपान कराने वाली स्त्रियों, जिनकी पोषण संबंधी आवश्यकता बहुत बढ़ जाती है, को मुख्य आहारों के बीच के समय में पौष्टिक अल्पाहार तथा अन्य खाद्य पदार्थ देने की आवश्यकता होती है, जिनसे उसकी बढ़ी हुई पोषण संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति हो सके। शारीरिक अवस्था। व्यक्ति की कार्य अनुसूची, वर्क शेड्यूल भी आहार पद्धति घर पर तथा घर से बाहर खाए जाने वाले आहारों के समय तथा संख्या को प्रभावित करती है। उपर्युक्त चर्चा से यह विदित होता है कि व्यक्ति की आहार आवृत्ति तथा आहार पद्धति का निर्णय लेते हुए उसकी आय, आयु, सक्रियता स्तर, शारीरिक अवस्था, कार्य अनुसूची को ध्यान में रखना अत्यधिक आवश्यक है। सात, समय, श्रम तथा ईंधन की बचत। आप जानते ही हैं कि आहार नियोजन का एक मूल उद्देश्य यह है कि समय, श्रम तथा ईंधन की बचत की जाए। यह बात उन परिवारों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है जहां स्त्री घर से बाहर काम पर जाती है तथा जिसकी आय भी सीमित है। रति के उदाहरण को ही लीजिए। आपको याद होगा कि वह एक कार्यरत महिला है। उसके पास व्यापक आहार योजना बनाने या पकाने के लिए पर्याप्त समय नहीं है।
इसलिए शायद वह सरल आहार बनाना पसंद करे जो कि पकाने में आसान हो, जिससे समय व श्रम की भी बचत हो सके। उदाहरण के लिए वह आहार में अलग अलग व्यंजन जैसे चावल, दाल, सब्जी, दही बनाने के स्थान पर एक व्यंजन आहार O N E D I S H meal जैसे खिचड़ी, चावल, दाल व सब्जियों से बना व्यंजन, बिसी बेला हुलियाना, चावल सांबर का व्यंजन, या फिर दो व्यंजन आहार T W O D I S H meal जैसे सब्जियों का पुलाव, दही, सांबर चावल, पालक पनीर रोटी आदि बनाना पसंद करेगी। यहाँ रति की चेष्टा ऐसे सरल आहार बनाने की है, जो संतुलित हो और जल्द से जल्द तैयार किए जा सकें। आइए अब रानी की समस्या पर विचार करें। रानी निम्न आय वर्ग से संबंध रखती है। सीमित साधन उसके खाद्य पदार्थों के चयन तथा व्यंजन सूची को प्रभावित कर सकते हैं। अपने आहार में कई व्यंजन न बनाकर वह एक व्यंजन आहार जैसे पौष्टिक रोटी, निस्सी रोटी आदि बनाएगी क्योंकि इनको पकाने में समय व ईंधन दोनों ही कम लगते हैं। उपर्युक्त उदाहरणों से हमें समय, श्रम व ईंधन बचाने के एक उपाय के बारे में पता चला। साधनों की बचत के कुछ अन्य सरल तरीके भी हैं। आइए उनके बारे में पढ़ें। काफ़ी दिन पहले ही व्यंजन सूची बना लें। साप्ताहिक व्यंजन सूची बनाना लाभदायक होगा। तालिका 7.1 में दी गई साप्ताहिक व्यंजन सूची को देखें। तालिका 7.1 साप्ताहिक व्यंजन सूची। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। यह एक पंजाबी परिवार के तीन मुख्य आहारों की विशिष्ट सूची है। इसी प्रकार अपने क्षेत्र की आहार पद्धति के अनुसार आप भी अपने परिवार के लिए साप्ताहिक व्यंजन सूची तैयार कर सकते हैं। सप्ताह के शुरू में व्यंजन सूची बनाना आपको निम्न प्रकार से सहायक सिद्ध होगा। खाद्य पदार्थों तथा खाद्य सम्मिश्रणों की कम से कम पुनरावृत्ति होगी। खाद्य पदार्थों की खरीदारी में सहायता मिलेगी। उदाहरण के लिए मुख्य खाद्य पदार्थ जैसे अनाज, दालें इत्यादि दो सप्ताह या एक महीने के लिए इकट्ठे खरीदे जा सकते हैं। प्याज, आलू जैसी सब्जियां सप्ताह में एक बार लाई जा सकती हैं। जल्दी खराब होने वाले खाद्य पदार्थ विशेषकर दूध व कुछ सब्जियां प्रतिदिन खरीदे जा सकते हैं। याद रखिए, अधिक मात्रा में खरीदने से समय, धन व श्रम तीनों की ही बचत होती है। बचे हुए खाद्य पदार्थों का सदुपयोग किया जा सकता है। उदाहरण के लिए यदि आपके पास दोपहर की दाल बची है तो इस दाल को पुनः रात्रि के भोजन में पौष्टिक रोटी बनाकर उसका उपयोग कर सकते हैं। पौष्टिक रोटी बनाने के लिए बची हुई दाल को गेहूँ के आटे में मिलाइए। इस मिश्रण में प्याज तथा अन्य सब्जियाँ जैसे उबली हुई गाजर, हरी पत्तेदार सब्जियाँ डालकर आटे में कूदिए तथा इसकी पौष्टिक रोटी बनाइए। यह दही या अचार के साथ परोसी जा सकती है। पूर्व तैयारी करने में सहायता मिलेगी। उदाहरण के लिए यदि आपको दोपहर के खाने में चने की दाल या कोई और साबुत दाल जैसे राजमा, सोयाबीन बनाना है तो इन दालों को एक रात पहले ही पानी में भिगोना अच्छा रहता है। ऐसा करने से दाने की बाहरी परत मुलायम हो जाती है तथा इसे पकाना भी आसान हो जाता है। इससे समय व ईंधन की बचत होती है।
आठ, आहार में विविधता। किसी को भी एक ही प्रकार का भोजन प्रतिदिन खाना अच्छा नहीं लगता। इसीलिए आहार नियोजन करते समय विभिन्न खाद्य पदार्थों को आहार में सम्मिलित करना चाहिए। आप जानते हैं कि तीनों खाद्य वर्गों से लिए गए खाद्य पदार्थों से बना मिश्रित आहार पौष्टिकता की दृष्टि से पर्याप्त होता है। यदि आप अपने दैनिक भोजन में प्रत्येक खाद्य वर्ग के अंतर्गत आने वाले खाद्य पदार्थों के चयन में कुछ फेरबदल परिवर्तन करें तो आपका भोजन सुरुचिपूर्ण होगा। आप आहार की एकरसता से बच सकेंगे। भिन्न भिन्न रंगों, बनावट व सवास के खाद्य पदार्थों के उचित चुनाव व मिश्रण से तथा भिन्न भिन्न पाक विधियों के प्रयोग से भी भोजन को अधिक आकर्षक व रोचक बनाया जा सकता है। चित्र सात दशमलव चार। भोजन को पसंदीदा तथा आकर्षक बनाने के लिए कुछ सरल सुझाव यहाँ दिए गए हैं। आइए इन्हें पढ़ें। टाइम्स आहार में आकर्षक रंगों के मिश्रण का प्रयोग करें। इसे समझने के लिए आइए यहाँ बताए गए दो आहारों पर गौर करें। पहले आहार में साबुत उड़द की दाल, पालक की भाजी तथा चपाती सम्मिलित है। यह आहार पौष्टिक होते हुए भी पसंदीदा तथा आकर्षक नहीं लगेगा क्योंकि इसमें सभी खाद्य पदार्थ काले या गहरे रंग के हैं। इसके विपरीत ऐसा आहार जिसमें मूंग की दाल, पालक की भाजी, चपाती, दही तथा टमाटर, प्याज की सलाद सम्मिलित है, आकर्षक तथा रोचक लगेगा क्योंकि इसमें रंगों का सुंदर सम्मिश्रण है, जैसे दाल का पीला रंग, पत्तेदार सब्जी का हरा रंग, दही का सफेद रंग व टमाटर का लाल रंग। विविधता द्वारा आहार को संतोषजनक न आकर्षक बना सकते हैं। चित्र सात दशमलव चार आहार में विविधता।
विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। टाइम्स आहार में विभिन्न श्वास वाले खाद्य पदार्थों के सम्मिश्रण का प्रयोग करें। आप तो जानते ही हैं कि प्रत्येक खाद्य पदार्थ की अपनी अलग सवास होती है। लहसुन, प्याज, बंदगोभी, शलगम जैसे खाद्य पदार्थ उदाहरणतः तीव्र सुवास वाले होते हैं, जबकि गेहूँ, चावल, डबल रोटी, आलू, दूध, सब्जियाँ जैसे मटर, खीरा तथा फल जैसे पपीता, नाशपाती तथा केला हल्के सवास वाले होते हैं। आहार नियोजन करते समय याद रखें, हमेशा हल्की श्वास वाले खाद्य पदार्थों को तीव्र श्वास वाले खाद्य पदार्थों के साथ मिलाकर प्रयोग करना चाहिए। भिन्न भिन्न सवास वाले खाद्य पदार्थों के मिश्रण के प्रयोग में एक रुचिकर तथ्य उभर कर आता है, वह यह कि कुछ खाद्य पदार्थों के एक साथ प्रयोग करने में एक खाद्य पदार्थ की सवास दूसरे को अभिवध करती है, जैसे ब्रेड के साथ मक्खन, पकोड़े के साथ पुदीने की चटनी तथा इडली के साथ नारियल की चटनी। परंतु दूसरी ही ओर एक साथ प्रयोग करने पर कुछ श्वास अन्य सवासों पर हावी हो जाते हैं, जैसे अचार के साथ प्याज। कुछ खाद्य पदार्थ एक साथ खाए जाते हैं तो उनका स्वाद अच्छा लगता है, जैसे चावल मछली, चावल सांबर, दाल रोटी। आता याद रखें, अच्छे आहार नियोजन के लिए विभिन्न श्वासों का उचित सम्मिश्रण होना चाहिए। टाइम्स आहार में भिन्न बनावट, टेक्सचर वाले खाद्य पदार्थों के सम्मिश्रण का प्रयोग करें। यहाँ बनावट शब्द से हमारा तात्पर्य खाद्य पदार्थों के स्वरूप, संगठन तथा गाढ़ेपन से है। आप जानते हैं कि खाद्य पदार्थ भिन्न भिन्न बनावट के होते हैं, जैसे मुलायम, खस्ता, करारे, सख्त इत्यादि। भिन्न भिन्न बनावट वाले खाद्य पदार्थों के प्रयोग से आहार अधिक पसंदीदा बनाया जा सकता है। यह समझने के लिए चावल, सांबर, दही तथा पापड़ से युक्त आहार पर विचार कीजिए। इस आहार में वावल, सांबर, दही सभी खाद्य पदार्थ मुलायम बनावट के हैं। आता ऐसे आहार में करारापन, सख्त बनावट लाने के लिए पापड़ या सलाद सम्मिलित किए जा सकते हैं। टाइम्स विभिन्न पाक विधियों का प्रयोग। विभिन्न पाक विधियों का प्रयोग भी आहार नियोजन का ही भाग होना चाहिए। एक ही विधि से पकाए गए कोई भी दो खाद्य पदार्थ एक आहार में सम्मिलित नहीं करने चाहिए। इससे आहार में एकरसता आ जाती है। पारंपरिक पाक विधियों जैसे तलना, उबालना, भूनना, भाप में पकाना, सेकना आदि के अतिरिक्त अन्य विधियों जैसे खाद्य पदार्थों के अंकुरण व खमीरीकरण के प्रयोग से भोजन में विविधता लाई जा सकती है।
व्यंजनों में सजावट के तौर पर डाले जाने वाले खाद्य पदार्थों जैसे धनिए के पत्ते, प्याज, टमाटर का छोंक अथवा मक्खन या घी डालकर परोसने से भी व्यंजनों में विविधता लाई जा सकती है। नौ, क्षुधा संतृप्ति, सटिएटी वैल्यू। आहार इस प्रकार का होना चाहिए जिससे क्षुधा संतृप्ति हो सके। यहाँ क्षुधा संतृप्ति से तात्पर्य ऐसे आहार से है जिसके खाने से हमें संतोष तथा तृप्ति का एहसास हो। आप जानते हैं कि वसा तथा प्रोटीन की प्रचुरता वाले आहार में कार्बोजक आहार की तुलना में अधिक क्षुधा संतृप्ति की क्षमता होती है। अतः आहार में कुछ मात्रा में वसा तथा प्रोटीनयुक्त खाद्य पदार्थों को भी अवश्य सम्मिलित करना चाहिए जिससे पर्याप्त संतृप्ति मिल सके तथा व्यक्ति को अगले आहार के समय से पहले भूख न लगे। उपर्युक्त चर्चा से आपको आहार नियोजन करते समय ध्यान रखने योग्य बातों का ज्ञान हो गया होगा। निम्नलिखित याद रखने योग्य बातें आहार नियोजन के सारांश को प्रस्तुत करती है। याद रखने योग्य बातें। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। बोध प्रश्न दो। एक, निम्नलिखित कथन आहार नियोजन के किसी एक विशेष कारक से संबद्ध है। प्रत्येक कथन में दिए गए उस कारक को पहचानिए। क, परिवार में गाय का मांस खाना निषिद्ध है। ख, जिस आहार में पालक साग, चावल, रोटी तथा टमाटर का समावेश होता है वह आहार रोचक व आकर्षक लगता है। ग, उत्तरी क्षेत्र में गेहूं व गेहूं से बने अन्य पदार्थ अधिक उपयोग में लाए जाते हैं। घ, प्रत्येक आहार में वसा, प्रोटीन, कार्बोज, विटामिन, निज लवण कुछ मात्रा में अवश्य होने चाहिए। ड, अंकुरण, खमीरीकरण, खाद्य सम्मिश्रण, अनाज, दाल आहार को पौष्टिक रूप से पर्याप्त बनाते हैं। च, एक स्त्री आहार में चावल, दाल व सब्जी को अलग-अलग बनाने के स्थान पर खिचड़ी, अनाज, दाल, सब्जी का मिश्रण बनाती है। दो, आहार नियोजन महत्वपूर्ण है। इस कथन की पुष्टि के तीन कारण दीजिए। आप सुन रहे ऑडियो लर्न IGNOU को। सात दशमलव तीन वयस्क। व्यावहारिक रूप से वयस्क शब्द का प्रयोग उस व्यक्ति के लिए किया जाता है जिसकी आयु 20 वर्ष या उससे अधिक हो। 20 वर्ष की आयु से शुरू होने वाले तथा वृद्धावस्था से गुजरते हुए मृत्यु तक के काल को वयस्कावस्था कहते हैं।
वयस्कावस्था जीवन की वह स्थायी अवस्था है जब शरीर के आकार में पूर्ण वृद्धि हो चुकी होती है। अतः वयस्कों के लिए पोषक तत्वों की आवश्यकता वृद्धि के लिए न होकर केवल शारीरिक क्रियाओं को सुचारू रूप से चलाने के लिए होती है। दूसरे शब्दों में, वयस्कों के पोषण का मुख्य उद्देश्य उनके शरीर को स्वस्थ बनाए रखना ही है। आयु के बढ़ने के साथ साथ शरीर की गतिविधियों में अनुक्रमिक तथा गतिशील परिवर्तन होने लगते हैं। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आयु बढ़ने के साथ साथ ऊतकों की टफट अधिक हो जाती है तथा कोशिकाओं और ऊतकों की नवीनीकरण क्षमता अपेक्षाकृत कम हो जाती है। वृद्धावस्था के दौरान होने वाले ये परिवर्तन सामान्यतः सभी व्यक्तियों में समान रूप से होते हैं, परंतु इनमें कुछ व्यक्तिगत विभिन्नताएँ देखने में आती हैं। कुछ वयस्कों में ये परिवर्तन समय पूर्व या जल्दी हो जाते हैं, जबकि अन्य में ये वयस्कावस्था में काफी बाद में दृष्टिगोचर होते हैं। वयस्कावस्था की संपूर्ण अवधि को दो चरणों में विभाजित किया जा सकता है। एक, प्रारंभिक वयस्क, यंग अडल्ट, वह व्यक्ति जो वयस्कावस्था के प्रारंभिक वर्षों में होता है तथा जीवन की स्थिर अवस्था को दर्शाता है। इस अवस्था में ऊतकों की टफूट अधिक नहीं होती है। शरीर में टूटे फूटे ऊतकों की मरम्मत करने की पर्याप्त क्षमता होती है। दो, वृद्ध वयस्क, ओल्ड अडल्ट, वह व्यक्ति जो कि वयस्कावस्था के अंतिम चरण में होता है। इस अवस्था में ऊतकों तथा कोशिकाओं की टूट-फूट बहुत अधिक होती है। शरीर ऊतकों की इस हानि को पूर्ण रूप से पूरा नहीं कर पाता है। अब आप यह जानना चाहेंगे कि उम्र के बढ़ने के साथ साथ शरीर में कौन से परिवर्तन आते हैं। ये परिवर्तन शरीर के विभिन्न तंत्रों की कार्यप्रणाली को किस प्रकार प्रभावित करते हैं। इन प्रश्नों के उत्तर आगे आने वाले भाग में दिए गए हैं। इसे ध्यान से पढ़ें। वृद्धावस्था में शारीरिक परिवर्तन, शरीर के कुछ विशेष तंत्रों की कार्यप्रणाली पर वृद्धावस्था के प्रभाव का वर्णन यहाँ किया गया है। आइए जानें। एक, गर्दे पर प्रभाव। वृद्धावस्था में गर्दे की सक्रिय कोशिकाओं की संख्या बहुत ही कम हो जाती है। इसके कारण गर्दे की कार्यप्रणाली पर प्रभाव पड़ता है। परिणामस्वरूप शरीर से व्यर्थ पदार्थ का निष्कासन ठीक प्रकार से नहीं हो पाता।
दो, पाचन तंत्र पर प्रभाव। आयु बढ़ने के साथ साथ मुंह में पाई जाने वाली स्वाद कोशिकाओं, टेस्ट बड्स की संख्या कम हो जाती है, जिसके कारणवश वृद्ध व्यक्तियों में स्वाद के प्रति संवेदनशीलता कम हो जाती है। लारस का स्राव भी कम हो जाता है, जिससे भोजन को निगलना कठिन हो जाता है। इसके साथ ही दांत भी ढीले हो जाते हैं, जिससे भोजन चबाने में कठिनाई महसूस होती है। आमाशय अम्ल तथा अन्य पाचक रसों के स्राव में भी कमी आती है, फलस्वरूप भोजन का पाचन व अवशोषण सुचारू रूप से नहीं हो पाता। भोजन आमाशय में काफी समय तक रहता है, जिससे सामान्यतः भारीपन महसूस होता है। आयु के साथ साथ पाचन तंत्र की गति भी मंद पड़ जाती है। इस कारण सामान्यतः कब्ज की शिकायत रहती है। तीन, कंकाल तंत्र पर प्रभाव। वृद्धावस्था में कंकाल अस्थि पंजर की हड्डियां कमजोर हो जाती हैं, जिसका बूढ़े लोगों पर गंभीर असर पड़ सकता है। आपने पहले पढ़ा था कि हड्डियां मुख्यतः कैल्शियम व फास्फोरस नामक दो खनिज लवणों से बनी होती है। उम्र के बढ़ने के साथ साथ इन लवणों की कमी के कारण अस्थि ऊतक कच कमजोर हो जाते हैं। किन्हीं किन्हीं व्यक्तियों में जब यह स्थिति गंभीर रूप धारण कर लेती है तो कैल्शियम की कमी के कारण ऊतक असामान्य रूप से क्षीण हो जाते हैं। यह स्थिति अस्थिसुषिरता ओस्टियोपोरोसिस कहलाती है। इस स्थिति में हड्डियां पतली व भंगुर हो जाती है, परिणामस्वरूप टूट भी सकती है। वृद्धि व्यक्ति, विशेषकर महिलाएं, अस्थिसुषिरता के प्रति अति संवेदनशील होते हैं। परंतु यहाँ यह बताना आवश्यक है कि हड्डियों में ये गंभीर परिवर्तन सभी वृद्ध व्यक्तियों में नहीं होते हैं। आइए अब यह अध्ययन करें कि ये परिवर्तन किस प्रकार वयस्कों की पोषण संबंधी आवश्यकताओं को प्रभावित करते हैं। सात मार्च 2001 वयस्कों के लिए पोषक तत्वों की प्रस्तावित दैनिक मात्रा। वयस्कों के लिए पोषक तत्वों की प्रस्तावित दैनिक मात्रा का निर्धारण संदर्भ पुरुष संदर्भ महिला पर आधारित होता है। संदर्भ पुरुष स्त्री से हमारा क्या तात्पर्य है? क्या आपको खंड दो की इकाई छह में संदर्भ पुरुष स्त्री के बारे में किया गया वर्णन याद है? भारतीय संदर्भ पुरुष 20 से उनतालीस वर्ष के आयु वर्ग का माना गया है, जिसके शरीर का भार 60 किलोग्राम होता है। आइए उसके बारे में कुछ और विस्तृत जानकारी प्राप्त करें। वह पूर्ण रूप से स्वस्थ, किसी भी रोग से मुक्त व्यक्ति होता है, जो कि शारीरिक रूप से सामान्य कार्य को करने के योग्य होता है। हर दिन वह आठ घंटे के लिए किसी व्यवसाय आदि में मध्यम श्रम करता है। जब वह कार्य नहीं कर रहा होता है तो वह आठ घंटे सोता है, चार से छह घंटे बैठने तथा इधर-उधर घूमने में तथा दो घंटे चलने, सक्रिय मनोरंजन या गृह कार्य में बिताती है। इसी प्रकार 20 से उनतालीस वर्ष की स्त्री जिसका भार 50 किलोग्राम होता है, संदर्भ स्त्री कहलाती है। वह आठ घंटे घर के सामान्य कार्य, हल्के कार्य या मध्यम श्रम के कार्य में बिताती है। आठ घंटे सोने के अतिरिक्त वह चार से छह घंटे बैठने या हल्के कार्य करते हुए इधर-उधर घूमने तथा दो घंटे चलने या सक्रिय मनोरंजन या घर के उत्तरदायित्व निभाने में बीती है। उपर्युक्त चर्चा से आपको यह स्पष्ट हो ही गया होगा कि एक संदर्भ पुरुष महिला की आय, शरीर भार व सक्रियता स्तर निर्धारित होता है। किंतु आप इस बात पर अचरज कर रहे होंगे कि वयस्कों के लिए पोषक तत्वों की प्रस्तावित दैनिक मात्रा की गणना के लिए हमें संदर्भ पुरुष महिला को परिभाषित करने की आवश्यकता क्यों पड़ती है। इसका कारण यह है कि आय, लिंग, शरीर भार अर्थात शरीर आकार तथा सक्रियता स्तर के आधार पर वयस्कों की पोषण संबंधी आवश्यकताओं में बहुत भिन्नता पाई जाती है। अतः पोषक तत्वों की प्रस्तावित दैनिक मात्राएँ संदर्भ व्यक्ति के लिए दी जाती है तथा फिर संदर्भ व्यक्ति से भिन्नता के अनुसार पोषक तत्वों की प्रस्तावित दैनिक मात्रा में समन्वय लाया जाता है। आइए अब वयस्कों के लिए पोषक तत्वों की प्रस्तावित दैनिक मात्रा का अध्ययन करें। तालिका सात दशमलव दो वयस्कों के लिए पोषक तत्वों की प्रस्तावित दैनिक मात्राएँ। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। तालिका सात दशमलव दो में आपने देखा होगा कि टाइम्स वयस्कों के लिए पोषक तत्वों की प्रस्तावित दैनिक मात्रा सक्रियता स्तर के आधार पर तीन श्रेणियों अल्प श्रम, मध्यम श्रम, भारी श्रम के लिए दी गई है और टाइम्स पुरुषों और स्त्रियों की पोषण संबंधी आवश्यकताएँ अलग-अलग हैं। ऐसा क्यों? यह इसलिए क्योंकि पोषण संबंधी आवश्यकताओं पर सक्रियता स्तर, लिंग, शरीर के आकार, संरचना का प्रभाव पड़ता है। नीचे इन कारकों पर विस्तार से चर्चा की गई है। क वयस्कों की पोषक तत्वों की प्रस्तावित दैनिक मात्राओं पर सक्रियता स्तर का प्रभाव। कार्य के स्वरूप व सक्रियता स्तर के आधार पर विभिन्न व्यवसायों को तीन श्रेणियों में वर्गीकृत किया जा सकता है। मध्यम व भारी, चित्र सात दशमलव पाँच एक। टाइम्स अल्प अर्थात हल्का श्रम, वह व्यक्ति जो कि अधिकांश कार्य एक ही स्थान पर बैठकर केवल हाथ व मस्तिष्क के प्रयोग से करता है, अल्प श्रम करने वाला कहलाता है।
उदाहरण के तौर पर शिक्षक, दर्जी, टाइपिस्ट, क्लर्क, ऑफिसर, गृहिणी जिसके पास नौकर हो, अल्प श्रम करने वालों की श्रेणी में आते हैं। टाइम्स मध्यम श्रम अर्थात न तो बेहद हल्का न बेहद भारी श्रम। अगर व्यक्ति कार्य करते समय अपने दोनों हाथ तथा पैरों का उपयोग लगातार तेजी से परंतु बिना घोर परिश्रम के करता है तो वह मध्यम श्रम करने वाला व्यक्ति कहलाता है। इस वर्ग के अंतर्गत डाकिया, नौकर, मछुआरे, खेतीहर मजदूर तथा वह गृहिणियां जो अधिकांश घरेलू कार्य स्वयं करती हैं, आते हैं। टाइम्स भारी अर्थात घोर परिश्रम वाला कार्य। प्रतिदिन काफी लंबे समय तक हाथ पैरों व अधिकांश मांसपेशियों का सक्रियता से निरंतर प्रयोग करने वाला व्यक्ति भारी श्रम करने वाला कहलाता है। रिक्शा चलाने वाले, पत्थर तोड़ने वाला, खानों, कोल माइंस में कार्य करने वाले व कली इस वर्ग के अंतर्गत आते हैं। व्यावहारिक तौर से कार्य का स्वरूप पोषक तत्वों की आवश्यकता को प्रभावित करता है। वह व्यक्ति जो घोर परिश्रम करता है, संभवतः उसे मध्यम या अल्प श्रम करने वाले व्यक्ति की तुलना में अतिरिक्त ऊर्जा की आवश्यकता होती है। आधा ऊर्जा तथा बी विटामिनों की प्रस्तावित दैनिक मात्राएँ सक्रियता स्तर पर निर्भर करती हैं। जैसे जैसे सक्रियता स्तर बढ़ता है वैसे वैसे ऊर्जा की आवश्यकता के साथ साथ बी विटामिनों की आवश्यकता भी बढ़ जाती है। यह तथ्य तालिका सात दशमलव दो से स्पष्ट होता है। क्या अन्य पोषक तत्वों की आवश्यकताएँ भी सक्रियता स्तर से संबद्ध हैं? जी नहीं। अन्य सभी पोषक तत्वों की आवश्यकताएँ सक्रियता स्तर पर आधारित नहीं होती है। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। चित्र सात। पाँच श्रम स्तर के आधार पर सक्रियता स्तर की तीन श्रेणियां। अभी हमने चर्चा की कि किस प्रकार सक्रियता स्तर ऊर्जा की आवश्यकताओं को प्रभावित करता है। वस्तुतः केवल सक्रियता स्तर ही ऐसा कारक नहीं है जो ऊर्जा की आवश्यकताओं को निर्धारित करे। तो फिर अन्य कारक कौन से हैं? इस रुचिकर पहल के बारे में अधिक विस्तृत जानकारी के लिए उ ल ल एक ख न य एक को पढ़िए। उ ल ल एक ख न य एक। ऊर्जा की आवश्यकताओं का आकलन ऐसी स्थिति की कल्पना कीजिए जब व्यक्ति विश्राम कर रहा हो या सो रहा हो। क्या इस स्थिति में शरीर को ऊर्जा की आवश्यकता होगी? आप यह कह सकते हैं कि चूँकि इस स्थिति में शरीर द्वारा कोई शारीरिक कार्य नहीं किया जा रहा है, अतः शरीर को ऊर्जा की आवश्यकता नहीं है। क्या वास्तव में यह सही है? क्या आप कुछ भूल तो नहीं रहे?
पूर्ण विश्राम की स्थिति में भी आपने देखा होगा कि हृदय धड़कता रहता है, रक्त का परिसंचरण होता रहता है, श्वसन, पाचन, अवशोषण प्रक्रियाएँ तथा शरीर के तापमान को स्थिर रखा जाता है। इन जीवनप्रद चयापचयी शारीरिक कार्यों को बनाए रखने के लिए शरीर को कुछ मात्रा में ऊर्जा की आवश्यकता हमेशा रहती है। विश्राम, शारीरिक व मानसिक की स्थिति में शरीर को जीवनप्रद क्रियाओं के लिए जितनी मात्रा में ऊर्जा की आवश्यकता होती है, उसे आधारभूत चयापचय बेसल मेटाबॉलिज्म कहते हैं तथा कार्यों को करने के लिए जिस दर से ऊर्जा की आवश्यकता होती है, वह दर उस व्यक्ति की आधारभूत चयापचयी दर बेसल मेटाबॉलिक रेट कहलाती है। तो फिर व्यक्ति की ऊर्जा की कुल आवश्यकता कितनी होती है? इसका अनुमान हम कैसे लगा सकते हैं? आइए जानें। हम ऊर्जा की कुल आवश्यकता निकालने के लिए व्यक्ति की आधारभूत चयापचयी दर को आधार मानते हैं। आधारभूत चयापचयी दर में शारीरिक क्रियाओं जैसे चलना, खेलना तथा व्यावसायिक कार्यों जो कि हल्के, मध्यम या भारी श्रम के हो सकते हैं, को करने के लिए आवश्यक ऊर्जा की मात्रा को जोड़ दिया जाता है और इस प्रकार व्यक्ति की कुल ऊर्जा की आवश्यकता को निकाला जाता है। चित्र सात दशमलव छह। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। चित्र सात छह ऊर्जा की आवश्यकता के मुख्य घटक। अब एक और प्रश्न जो हमारे मन में उभरता है वह यह कि क्या शारीरिक कार्य की भांति आधारभूत चयापचयी दर भी भिन्न-भिन्न व्यक्तियों में भिन्न-भिन्न होती है? आपके विचार में इसका क्या उत्तर होना चाहिए? जी हाँ, एक व्यक्ति की आधारभूत चयापचयी दर दूसरे व्यक्ति की आधारभूत चयापचयी दर से भिन्न होती है। आय, लिंग, शरीर का आकार, संगठन, वृद्धि, ज्वर, तनाव, उपवास, कुपोषण आदि कुछ कारक हैं जो आधारभूत चयापचयी दर को प्रभावित करते हैं। सामान्यतः आधारभूत चयापचयी दर बढ़ते हुए बच्चों, गर्भवती स्त्री, वयस्क पुरुष और उन व्यक्तियों में जो ज्वरग्रस्त हो या किसी तनाव की स्थिति में हो, में अपेक्षाकृत अधिक होती है। उपवास, भूखे रहना या कुपोषण की स्थिति में आधारभूत चयापचयी दर कम हो जाती है। ख वयस्कों की पोषक तत्वों की प्रस्तावित दैनिक मात्रा पर शरीर के आकार संगठन का प्रभाव। तालिका सात दशमलव दो में आपने देखा होगा कि स्त्री व पुरुष की पोषक तत्वों की आवश्यकताओं में भिन्नता है, लिंग के कारण भिन्नता। स्त्री की ऊर्जा व प्रोटीन की आवश्यकता उसी आय तथा सक्रियता स्तर के पुरुष की आवश्यकता की अपेक्षा कम है। आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्यों है?
इस भिन्नता का मूल कारण वयस्कों के शरीर का आकार संगठन है। पुरुष में स्त्री के शरीर की अपेक्षा अधिक क्रियाशील ऊतक पेशी ऊतक पाए जाते हैं, जबकि स्त्री के शरीर में तुलनात्मक रूप से कम क्रियाशील ऊतक जैसे वसा ऊतक पाए जाते हैं। परंतु ऊर्जा की आवश्यकता को यह किस प्रकार प्रभावित करते हैं? पेशी ऊतकों को अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है। इसी कारण पुरुष की आधारभूत चयापचयी दर स्त्री की चयापचयी दर की अपेक्षा अधिक होती है। अतः पुरुष की ऊर्जा की आवश्यकता भी बढ़ जाती है। दूसरी तरफ प्रोटीन की प्रस्तावित दैनिक मात्राएँ शरीर के भार से संबंधित हैं। खंड दो की इकाई छह में आपने पढ़ा था कि एक वयस्क व्यक्ति को प्रति किलोग्राम शरीर भार पर एक ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है। पुरुष का शरीर भार 60 किलोग्राम इसी वर्ग की महिला के शरीर भार 50 किलोग्राम से अधिक होता है तथा इसीलिए पुरुष की प्रोटीन की आवश्यकता भी अधिक होती है। वयस्कों की अन्य पोषक तत्वों की आवश्यकताएँ क्या है? तालिका सात दो में आपने देखा होगा कि स्त्री को पुरुष की अपेक्षा अधिक लौह तत्व की आवश्यकता होती है। इसका कारण यह है कि महिलाओं, प्रजनन में सक्षम आय वर्ग की महिलाएँ में मासिक धर्म के दौरान लौह तत्व की क्षतिपूर्ति के लिए अतिरिक्त लौह तत्व की आवश्यकता होती है। अन्य पोषक तत्वों की आवश्यकता स्त्री व पुरुष में एक समान होती है। आइए अब जानें कि वृद्धावस्था तक पहुंचते पहुंचते पोषक तत्वों की आवश्यकताओं पर क्या प्रभाव पड़ता है। ग वयस्कों के लिए पोषक तत्वों की प्रस्तावित दैनिक मात्रा पर बढ़ती हुई आयु का प्रभाव वयस्क की आय कच पोषक तत्वों की आवश्यकताओं को प्रभावित करती है। वर्टिकल बार आपने पहले पढ़ा कि आय के साथ शारीरिक गतिविधियां तथा कार्य कम हो जाते हैं, अतः चयापचयी दर भी कम हो जाती है। इसके साथ ही शरीर की कार्यशीलता कम हो जाने से ऊर्जा की आवश्यकताएँ भी कम हो जाती है। तालिका सात दशमलव तीन के अध्ययन से मालूम होता है कि आयु बढ़ने के साथ-साथ ऊर्जा की आवश्यकता किस प्रकार कम होती है। तालिका सात दशमलव तीन आयु के साथ-साथ ऊर्जा की प्रस्तावित दैनिक मात्राओं में परिवर्तन। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। आइए तालिका सात दशमलव तीन के आधार पर ऊर्जा की आवश्यकता का अनुमान लगाना सीखें। एक अल्प श्रम करने वाले वयस्क का उदाहरण लीजिए। आपने पहले पढ़ा है कि इस पुरुष को 2425 की कैलोरी की आवश्यकता होती है। इसे 100 प्रतिशत ऊर्जा की प्रस्तावित दैनिक मात्रा मान सकते हैं। 40 वर्ष की आयु में इस पुरुष को पचानवे प्रतिशत अर्थात पचानवे गुना दो हज़ार चार सौ पच्चीस भाग एक सौ is equal to दो हज़ार तीन सौ चार की कैलोरी की आवश्यकता होगी। इसी प्रकार जब वह 60 वर्ष का होगा तो उसकी ऊर्जा की आवश्यकता और कम 80 प्रतिशत अर्थात 80 गुना दो हज़ार चार सौ पच्चीस भाग एक सौ is equal to उन्नीस सौ चालीस की कैलोरी होगी। इस प्रकार किसी भी सक्रियता स्तर के पुरुष या स्त्री के लिए ऊर्जा का अनुमान लगाने के लिए इस गणना का प्रयोग किया जा सकता है। अब तो यह स्पष्ट है कि आयु के बढ़ने के साथ ऊर्जा की आवश्यकता कम होती जाती है, परंतु अन्य पोषक तत्वों की आवश्यकताओं पर उम्र का क्या प्रभाव पड़ता है? क्या वे भी कम हो जाती है? वृद्ध वयस्कों में ऊर्जा की आवश्यकता के विपरीत अन्य पोषक तत्वों जैसे कि प्रोटीन, लौह तत्व, विटामिन बी की आवश्यकता प्रारंभिक वयस्क की आवश्यकता के बराबर ही होती है। यह पोषक तत्व वृद्धावस्था में होने वाली ऊतकों की टूट-फूट की मरम्मत में फायदेमंद सिद्ध होते हैं। एक खनिज लवण जिसकी आवश्यकता को महत्व दिया जाना चाहिए वह है कैल्शियम। हाल ही में हुए अनुसंधानों से ज्ञात हुआ है कि वृद्धावस्था में अधिक मात्रा में कैल्शियम लेने से कैल्शियम की कमी अस्थि ऊतक में तथा अस्थिसुषिरता को रोका जा सकता है। परंतु अभी भी वृद्धों के लिए आवश्यक पोषक तत्वों के संबंध में पोषण विशेषज्ञों में कुछ मतभेद है। बोध प्रश्न तीन। एक, वृद्धावस्था में होने वाले दो मुख्य शारीरिक परिवर्तनों की सूची बनाइए। दो, बताइए कि निम्नलिखित कथन सही है या गलत। अपने उत्तर का कारण भी बताएँ। क, वृद्धावस्था 50 से 80 वर्ष के बीच की अवस्था है। सही गलत। ख, वृद्धावस्था में क्रियाशील ऊतकों जैसे पेशी ऊतकों में वृद्धि होती है। सही गलत। ग, एक स्त्री को उसी के समान आय व सक्रियता स्तर वाले पुरुष के बराबर ऊर्जा की आवश्यकता होती है। सही गलत। घ, पैंसठ वर्ष की आयु में प्रोटीन तथा कैल्शियम की आवश्यकता कम हो जाती है। सही गलत। ड, आमतौर पर सभी वृद्ध पुरुष व स्त्रियाँ अस्थिसुषिरता के शिकार हो जाते हैं।
सही गलत। च वयस्क के लिए ऊर्जा की प्रस्तावित दैनिक मात्रा उनके सक्रियता स्तर पर निर्भर करती है। सही गलत। तीन एक पचपन वर्षीय अल्प श्रम करने वाली स्त्री की ऊर्जा की आवश्यकता क्या होगी? इसकी गणना कीजिए।
7.3.2 वयस्कों के लिए आहार नियोजन। अभी तक आपने वयस्कों की पोषक तत्वों की आवश्यकताओं के बारे में पढ़ा। आइए अब जानें किस प्रकार इन पोषक तत्वों की प्रस्तावित दैनिक मात्रा को एक दिन में खाए जाने वाले पौष्टिक आहार या खाद्य पदार्थों में परिवर्तित किया जाए। इस भाग में हम ये जानेंगे कि प्रारंभिक वयस्कता तथा वृद्ध वयस्कों के लिए आहार नियोजन कैसे किया जाए। आप जानते ही हैं कि आयु, लिंग तथा सक्रियता के अनुसार वयस्कों की पोषण संबंधी आवश्यकताएं भिन्न-भिन्न होती हैं। इस बात का ध्यान रखें कि वयस्कों के लिए पोषक तत्वों की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए आहार नियोजन भी विविध रूप से किया जाना चाहिए। सामान्यतः पोषक तत्वों की आवश्यकता कुछ भी हो, आहार नियोजन करते समय हाशिए में बताए गए चार मुख्य कारकों को हमेशा ध्यान में रखिए। आहार नियोजन करते समय ध्यान देने योग्य कुछ अन्य आवश्यक बातें निम्नलिखित हैं। आहार नियोजन किसके लिए किया जा रहा है? कौन से पोषक तत्व विशेष रूप से महत्वपूर्ण हैं? किन खाद्य पदार्थों का चयन करें? कौन सी आहार पद्धति अपनाएं? अन्य ध्यान रखने योग्य विशेष बातें क्या हैं? इस इकाई तथा इस खंड की अगली सभी इकाइयों में हम आहार नियोजन की चर्चा इन शीर्षकों के अंतर्गत करेंगे। आहार नियोजन की शुरुआत में हम यह पता लगाएंगे कि आहार नियोजन किसके लिए किया जा रहा है। क्या जिस वयस्क के लिए हम आहार नियोजन कर रहे हैं वह वृद्ध है या प्रारंभिक वयस्क, स्त्री है या पुरुष, अल्प श्रम, मध्यम श्रम या भारी श्रम करने वाला है, किस आय वर्ग से संबंधित है, निम्न, मध्यम अथवा उच्च आय वर्ग। इन तथ्यों की जानकारी आपको व्यक्ति की पोषक तत्वों की आवश्यकताएं, आहार का प्रकार व मात्रा तथा आहार पद्धति के बारे में निर्णय लेने में सहायक होंगी। इस जानकारी के आधार पर सबसे पहले आप पोषक तत्वों की प्रस्तावित दैनिक मात्राओं की सूची तैयार करें। कौन से पोषक तत्व विशेष रूप से महत्वपूर्ण हैं? वयस्कावस्था में पोषक तत्वों की आवश्यकता मुख्य रूप से शरीर के कार्यों को सुचारू रूप से चलाने के लिए होती है। अतः आहार में निम्नलिखित तीन वर्गों के पोषक तत्व पर्याप्त मात्रा में होने चाहिए।
ऊर्जा देने वाले पोषक तत्व, कार्बोज वसा। शारीरिक वृद्धि में सहायक पोषक तत्व, प्रोटीन। शरीर की क्रियाओं को सुचारू रूप से चलाने में सहायक अर्थात सुरक्षात्मक पोषक तत्व, खनिज लवण विटामिन। किंतु ध्यान दें आयु, लिंग तथा सक्रियता स्तर के आधार पर एक वयस्क की पोषक तत्व की आवश्यकता दूसरे वयस्क से भिन्न होती है। उदाहरणतः प्रारंभिक वयस्क की तुलना में वृद्ध वयस्क की ऊर्जा की आवश्यकता कम होगी। एक स्त्री को उसी आयु वर्ग तथा सक्रियता स्तर के पुरुष की तुलना में ऊर्जा देने वाले तथा शारीरिक वृद्धि में सहायक पोषक तत्वों की कम तथा लौह तत्व की अधिक मात्रा में आवश्यकता होगी। भारी श्रम करने वाले को अल्प श्रम करने वाले व्यक्ति की अपेक्षा ऊर्जा देने वाले तत्वों की अधिक आवश्यकता होगी। अतः इन तथ्यों को ध्यान में रखते हुए ही आहार नियोजन करें। किन खाद्य पदार्थों का चयन करें? पौष्टिक रूप से पर्याप्त तथा संतुलित आहार बनाने के लिए आहार में तीनों खाद्य वर्गों में से कम से कम एक खाद्य पदार्थ को अवश्य सम्मिलित करना चाहिए। एक वयस्क के दैनिक भोजन में निम्नलिखित खाद्य पदार्थ अवश्य होना चाहिए। अनाज जैसे गेहूं, चावल, बाजरा, ज्वार या क्षेत्र विशेष में प्रयोग किया जाने वाला कोई अन्य मुख्य अनाज। यदि मांसाहारी हो तो मांस, मछली, मुगा आदि। एक या अधिक दालें, विशेषतः अनाजों के माथ, तथा कुछ मात्रा में दूध या दूध से बने पदार्थ। कम से कम एक हरी पत्तेदार सब्जी जैसे पालक, मेथी, सरसों का साग इत्यादि अन्य सब्जियां जैसे फूल गोभी, गाजर, बैंगन आदि पर्याप्त मात्रा में वसा तथा तेल। स्वाद के अनुसार चीनी गुड़। इस सरल दर्शिका द्वारा हमने आहार में सम्मिलित किए जाने वाले खाद्य पदार्थों पर चर्चा की। परंतु याद रखिए, खाद्य पदार्थों के प्रकार तथा मात्रा का चयन व्यक्ति की आय तथा सक्रियता स्तर द्वारा प्रभावित होता है। आय कम या अधिक होने पर किस प्रकार के खाद्य पदार्थों का चयन करना चाहिए, इसका वर्णन हम पहले ही उपभाग 7.2.2 में कर चुके हैं। आइए अब यह देखें कि सक्रियता स्तर किस प्रकार खाद्य पदार्थों के चयन को प्रभावित करता है। आइए इसे हरि के उदाहरण द्वारा समझें। हरि एक रिक्शा चालक है, वह भारी श्रम करने वाला व्यक्ति है। निश्चित रूप से उसकी ऊर्जा की आवश्यकता अल्प श्रम करने वाले व्यक्ति की तुलना में काफी अधिक होगी। प्रोटीन की आवश्यकता के बारे में आपकी क्या राय है?
प्रोटीन की आवश्यकताओं के बारे में तो आपको मालूम ही है कि वह सक्रियता स्तर पर निर्भर नहीं करती है। अतः भारी श्रम करने वाले व्यक्ति की प्रोटीन की आवश्यकता अल्प व मध्यम श्रम करने वाले व्यक्ति के समान ही होगी। इन बातों को ध्यान में रखते हुए हम हरी के आहार में अधिक ऊर्जा वाले खाद्य पदार्थ जैसे अनाज, जड़ व मूल कंद, वसा तेल, चीनी गुड़ सम्मिलित करेंगे जिससे उसकी ऊर्जा की आवश्यकता की पूर्ति हो सके। प्रोटीन की प्रचुरता वाले खाद्य पदार्थ जैसे दालें और शरीर की क्रियाओं को सुचारू रूप से चलाने में सहायक खाद्य पदार्थ जैसे फल सब्जियां उतनी ही मात्रा में देंगे जो उसकी शारीरिक क्रियाओं को गतिशील रखने के लिए पर्याप्त हों। कौन सी आहार पद्धति अपनाए? वयस्क की दिनचर्या उसकी आहार पद्धति को प्रभावित करती है। आइए पहले उन वयस्कों की आहार पद्धति के बारे में विचार करें जो किसी व्यवसाय में लगे हुए हैं। उनके लिए कार्य का समय महत्वपूर्ण है। सामान्यतः यह देखा गया है कि अधिकांश लोग आठ घंटे कार्य करते हैं। कार्य का समय नौ बजे से शाम पाँच बजे तक या सुबह दस बजे से शाम छः बजे तक होता है। अतः उनके आहार का समय, आहार आवृत्ति तथा प्रकार कार्यालय के समय के अनुसार ही समायोजित करने चाहिए। इसके लिए सामान्यतः निम्नलिखित आहार पद्धतियों में कोई एक अपनाई जा सकती है। एक, आपको तो मालूम ही है कि दोपहर का आहार यानी लंच व रात्रि का आहार यानी डिनर वयस्कों के दैनिक भोजन के दो मुख्य आहार हैं। यह सुनिश्चित करें कि इनमें से प्रत्येक आहार दिन भर की कुल कैलोरी का एक तिहाई भाग प्रदान करे। शेष एक तिहाई भाग नाश्ता, शाम की चाय या अन्य आहार मिलकर प्रदान कर सकते हैं। दो, काम पर जाने वाले अधिकांश वयस्क पैक्ड लंच लेकर जाते हैं। पैक्ड लंच से हमारा तात्पर्य उस आहार से है जो कि कार्यस्थल पर ले जाया जाता है तथा दोपहर में खाया जाता है। यह अनिवार्य है कि लंच संतुलित होना चाहिए। पैक्ड लंच में तीनों खाद्य वर्गों अर्थात ऊर्जा प्रदान करने वाले, शारीरिक वृद्धि में सहायक तथा शरीर की क्रियाओं को सुचारू रूप से चलाने में सहायक में से कम से कम एक खाद्य पदार्थ अवश्य सम्मिलित करना चाहिए। किंतु इसका अर्थ यह नहीं कि पैक्ड लंच में तीन व्यंजन हों, प्रत्येक वर्ग में से एक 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 व्यंजन आहार भी सभी पोषक तत्व प्रदान कर सकता है। पैक्ड लंच संबंधी कुछ रोचक सुझाव, चित्र सात।
सात, यहाँ प्रस्तुत है पनीर दाल का भरवा पराठा, पोहा, चिवड़ा, सब्जियों तथा मगफली से बना व्यंजन, सब्जियों से बना उपमा, सूजी, सब्जियों तथा दालों से बना व्यंजन, अचार के साथ पौष्टिक रोटी, लेमन राइस, चावल, नींब व सब्जियों से तैयार एक दक्षिण भारतीय व्यंजन, कर्ड राइस, दही व चावल से बना व्यंजन, सब्जियों के साथ थालीपीठ, गेहूँ, ज्वार, दाल और हरी पत्तेदार सब्जियों से तैयार व्यंजन या बिसी बेला हलियाना, चावल सांबर से बना व्यंजन। अधिक जानकारी के लिए प्रयोगात्मक कार्यों की नियमावली के भाग चार को पढ़ें। चित्र सात। सात, पैक्ड लंच संबंधी सुझाव। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। तीन, आहार पद्धति ग, में बताए गए बंच से हमारा तात्पर्य सुबह के गरिष्ठ नाश्ते से है। इस आहार में अधिक वसा तथा प्रोटीन युक्त खाद्य पदार्थ सम्मिलित करना लाभप्रद होगा, क्योंकि इससे भोजन में क्षुधा संतृप्ति मिल सकेगी तथा व्यक्ति को अगले आहार के समय से पहले भूख नहीं लगेगी। चार, रात्रि का भोजन ऐसा आहार है जो व्यक्ति आराम से फुर्सत से खा सकता है। अतः यह व्यापक आहार हो सकता है, परंतु इसका तात्पर्य यह नहीं है कि रात्रि का आहार गरिष्ठ यानी अधिक कैलोरी युक्त हो। अब तक हमने घर से बाहर कार्य पर जाने वाले वयस्क की आहार पद्धति पर चर्चा की। यदि व्यक्ति कार्य करने घर से बाहर नहीं जाता तो उसकी आहार पद्धति संभवतः खंड दो की इकाई छः में बताई गई पद्धति के अनुसार होगी। उपर्युक्त चर्चा से यह स्पष्ट हो गया होगा कि किस प्रकार प्रारंभिक वयस्कों के लिए पर्याप्त संतुलित भोजन की योजना बनाए। आइए उपरोक्त चर्चित मुद्दों के अतिरिक्त उन विशेष बातों को समझें जो वृद्ध वयस्कों के आहार नियोजन में ध्यान रखने योग्य हैं। वृद्ध वयस्कों के लिए ध्यान देने योग्य विशिष्ट बातें क्या हैं? वृद्धावस्था में शरीर में बहुत से शारीरिक परिवर्तन होते हैं। इन्हीं परिवर्तनों के कारण विशेषकर पाचन तंत्र में परिवर्तन, आहार के प्रकार, मात्रा, संख्या तथा पकाने की विधियों में कुछ निश्चित परिवर्तन अनिवार्य हो जाते हैं। ये परिवर्तन कौन से हैं? आइए जानें। एक, वृद्धावस्था में प्रायः दांत हिलने लगते हैं, जिससे भोजन का चबाना कठिन हो जाता है। इस स्थिति में क्या करें? इसके लिए भोजन की संरचना तथा भोजन को पकाने की विधियों में बदलाव की सलाह दी जाती है। केवल नरम, पूरी तरह पकाए हुए, मसले हुए तथा बारीक कटे हुए खाद्य पदार्थों को आहार में सम्मिलित करना चाहिए। छिलके व बीज वाले सख्त खाद्य पदार्थों का प्रयोग नहीं करें तो अच्छा है, या फिर यदि उनका प्रयोग करना ही पड़े तो मसल कर व कद्दूकस करने के बाद खाद्य पदार्थ को नरम बना कर देना चाहिए। चित्र 7.8 नरम, अच्छी तरह पकाए हुए, मसले तथा बारीक कटे हुए खाद्य पदार्थों को परोसें।
चित्र 7.8 वृद्ध वयस्कों के आहार में परिवर्तन। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। दो, वृद्धावस्था में स्वाद के प्रति संवेदना भी कम हो जाती है, परिणामस्वरूप खाने का मजा जाता रहता है। इसलिए इस बात की सलाह दी जाती है कि विभिन्न रंगों वाले खाद्य पदार्थों का सम्मिश्रण करके वृद्धों के भोजन को अधिक आकर्षक व पसंदीदा बनाना चाहिए। बहुत तीव्र श्वास या उसके विपरीत फीके व बेस्वाद खाद्य पदार्थ नहीं देने चाहिए। तीन, वृद्धों के आहार में फलों सब्जियों को सम्मिलित करने की तरफ विशेष ध्यान देना चाहिए, क्योंकि वृद्धों के भोजन में रोगों से बचाव व शरीर की क्रियाओं को सुचारू रूप से चलाने में सहायक इन खाद्य पदार्थों को या तो अधिकतर नज़रअंदाज किया जाता है या सम्मिलित ही नहीं किया जाता है। चार, अधिकांश वृद्ध व्यक्तियों को भारीपन या पेट भरा रहने की शिकायत रहती है। अतः इन परिस्थितियों में एक बार में खाए जाने वाले भोजन की कल मात्रा कम कर देनी चाहिए। अपेक्षाकृत कम मात्रा में किंतु थोड़े थोड़े अंतराल में भोजन देना चाहिए, जिससे पाचन की प्रक्रिया ठीक प्रकार से हो सके। तले हुए या अधिक घी वाले या सांद्र पदार्थ जैसे मिठाई के सेवन को कम कर देना चाहिए। पाँच, वृद्धावस्था में कब्ज की शिकायत बहुत आम बात है। इससे बचने के लिए आहार में अधिक मात्रा में रेशे वाले पदार्थों तथा तरल पदार्थों को सम्मिलित करना चाहिए। जल के अतिरिक्त लस्सी, जस, चाय, सब तथा अन्य पेय पदार्थों के रूप में भी तरल पदार्थ दिए जा सकते हैं। दिन में छह से आठ गिलास पानी जरूर पीना चाहिए। आपके स्मरण के लिए वृद्ध वयस्कों के लिए पर्याप्त व संतुष्टि प्रदान करने वाले आहार बनाने संबंधी कुछ संकेत निम्नलिखित हैं। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। टिप्पणी: वयस्कों के लिए आहार के क्रमवार निर्देशन के लिए प्रयोगात्मक कार्यों की नियमावली के भाग पाँच को देखें। भाग छह में लिंग व सक्रियता स्तर के आधार पर आहार संबंधी परिवर्तनों पर चर्चा की गई है। बोध प्रश्न चार। दो, कोयले की खान में कार्य करने वाले मजदूर के लिए आहार नियोजन करते समय आप किन दो मुख्य पहलुओं को ध्यान में रखेंगे? बताइए। तीन, अपनी दादी के लिए आहार नियोजन करते समय आप किन तीन आहार संबंधी बातों को ध्यान में रखेंगे? बताइए। सात। चार, सारांश। इस इकाई में आपने आहार नियोजन के महत्व तथा आवश्यकता के बारे में पढ़ा। आहार नियोजन पर्याप्त पोषण के लिए आहार का नियोजन करने से संबद्ध है। इसमें उचित खाद्य पदार्थों के चयन द्वारा संतुलित आहार की व्यवस्था की जाती है।
आहार नियोजन द्वारा रंग, बनावट तथा सुवास वाले खाद्य पदार्थों के उचित मिश्रण से आहार को अधिक आकर्षक तथा रोचक बनाने में मदद मिलती है और साथ ही साथ इससे उपलब्ध धन, समय तथा ऊर्जा के अधिकतम संभव उपयोग में मदद मिलती है। बहुत से कारक आहार नियोजन को प्रभावित करते हैं। इनमें से कुछ कारक जिनके बारे में आपने पढ़ा है, वह है पौष्टिक पर्याप्तता, आर्थिक स्थिति तथा आहार उपलब्धता व स्वीकृति। दूसरा पहल जिसके बारे में इस इकाई में बतलाया गया है, वह है वयस्कावस्था। आपने पढ़ा वयस्कावस्था जीवन की वह अवस्था है 20 वर्ष से ऊपर की आय, जब शरीर आकार की वृद्धि पूर्ण हो चुकी होती है। इसलिए पोषक तत्वों की आवश्यकता वृद्धि की बजाय शरीर को सुचारू रूप से चलाने के लिए ही होती है। परंतु शारीरिक क्रियाओं, आयु, लिंग तथा शरीर भार के आधार पर वयस्कों की पोषण संबंधी आवश्यकता में बहुत भिन्नता पाई जाती है। वयस्कों के लिए आहार नियोजन करते समय इन सभी पहलुओं को ध्यान में रखना चाहिए। आहार के लिए खाद्य पदार्थों तथा उनकी मात्रा का चयन व्यक्ति की आय, सक्रियता स्तर, आय, दिनचर्या के अनुसार करना चाहिए। आहार ऐसा होना चाहिए जिससे व्यक्ति की पोषण संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति हो सके। 7.5 शब्दावली। खाद्य सजावट। पाकशास्त्र में इस पारिभाषिक शब्द का प्रयोग खाद्य पदार्थों व्यंजनों की सजावट के लिए किया जाता है। उदाहरणतः दालों में प्याज टमाटर का छोंक लगाकर उनको आकर्षक बनाया जाता है। यह खाद्य सजावट का एक तरीका है। बनावट, टेक्सचर। यह खाद्य पदार्थों के दिखने में कैसा है तथा गाढ़ेपन से संबंध रखता है। खाद्य पदार्थों की बनावट कुछ इस प्रकार हो सकती है: करारी, चिकनी, नरम, सख्त, मुलायम तथा चबाने लायक। मुख्य खाद्यान्न, जो खाद्य पदार्थ प्रतिदिन या अधिकतर खाए जाते हैं, जैसे चावल दक्षिण भारत का तथा गेहूं उत्तर भारत का मुख्य खाद्यान्न है। स्वाद कोशिकाएं, जीभ पर उपस्थित रचनाएं, बड्स, जो कि हमें विभिन्न स्वादों जैसे मीठा, खट्टा, नमकीन, कसैला में अंतर करने में मदद करती हैं। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।